ये रघुवंश बाबू क्या करेंगे, नहीं करेंगे, एक बड़ा चेहरा है, अब उनको निर्णय लेना है। कम जीतन राम मांझी जी का एहसास हो गया कि lalu yadav जी दलित विरोधी है। राम लखन सिंह यादव जी, जिसको शेरे बिहार का था, उनका पोता जयवर्धन यादव शामिल हो गया।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार की सियासत अब रंग बदलने लगी है। कौन किसके पास रहेगा, कौन किससे जुदा होगा, कह नहीं सकते हैं। दो बड़े मुद्दे इस वक्त बिहार में गरमाते जा रहे हैं। पहला, जीतन राम मांझी को अब लालू प्रसाद यादव दलित विरोधी लग रहे हैं, और दूसरा, RJD के अंदर ही सिर्फ फुटबॉल की स्थिति पैदा हो गई है। इस वक्त जदयू के मुख्य प्रवक्ता संजय सिंह हमारे साथ हैं। मांझी जी ने जिस तरीके से कहा लालू प्रसाद यादव पर, क्या लगता है सही में लालू प्रसाद यादव शुरू से दलित विरोधी रहे हैं?
देर आए दुरुस्त आए, कम से कम जीतन राम मांझी जी का एहसास हो गया कि lalu yadav जी दलित विरोधी है। ये दलित ही विरोधी नहीं है, सभी जाति के विरोधी है। एम वाई समीकरण में ही राज किए, ये यादवों का ही विरोधी है, मुसलमानों का ही विरोधी है। एक बात बताइए, एम वाई पर राज किए किस यादव को इन्होंने बढ़ाने का काम किया? चंद्रिका राय जैसा, चंद्रिका राय जो JDU ज्वाइन किए, किनके बेटा थे? पूर्व मुख्यमंत्री दरोगा राय जी का। राम लखन सिंह यादव जी, जिसको शेरे बिहार का था, उनका पोता जयवर्धन यादव शामिल हो गया। इसलिए सभी जाति को ठगने का काम किया, लेकिन लोगों को बाद में एहसास होता है कि lalu yadav ने सभी जाति को ठगने का काम किया। जिस जात ने इनको मुख्यमंत्री बना के बिठाया उसको भी ठगने का काम किया है।
नहीं, अब तो Raghuvansh Prasad को भी RJD कह रही है कि तेज प्रताप यादव कह रहे हैं कि एक लोटा पानी के बराबर है। कभी Raghuvansh Prasad यादव को ब्रह्म बाबा कहते थे।
देखिए, lalu yadav जी के नवरत्न में रघुवंश बाबू थे, एक बड़ा चेहरा थे, इनका नाम ये मंत्री थे ग्रामीण कार्य विभाग के, कितना इन्होंने काम किया है, लेकिन उनको भी नहीं बख्शा। तेज प्रताप यादव, रघुवंश बाबू हो, पूर्व अध्यक्ष रामचंद्र पूर्वे जी, अनेकों अनेक घटना है, किसी को छोड़ता है क्या? तो जो इज्जतदार आदमी है, जिसका पहचान है राजनीति में, वो कभी भी ऐसे दल में नहीं रह सकता।
ये RJD बोल रही है उसका अहंकार,
ये अहंकार इन लोग का बोलता है। तो जो विधानसभा का चुनाव आने वाला है ना, अहंकार फिर से टूटेगा।
अच्छा, जो लोग नाराज चल रहे हैं Raghuvansh Prasad हो, अगर आते हैं JDU में तो क्या मजबूती मिलेगी, स्वागत करेंगे?
देखिए, रघुवंश बाबू क्या करेंगे नहीं करेंगे, एक बड़ा चेहरा है, अब उनको निर्णय लेना है, हमको तो निर्णय निर्णय नहीं लेना है, वो अच्छा वही बताएंगे।
देखिए, कौन सी ऐसी बात है तुम में इतने अच्छे क्यों लगते हो? अच्छे भी लगते हैं, लेकिन कटु वचन सुनाकर बार बार क्यों RJD के नेताओं को एहसास कराया जाता है? चाहे लोकसभा चुनाव से पहले भाई वीरेंद्र की औकात नापने की बात हो या विधानसभा से पहले Raghuvansh Prasad की ताकत को एक लोटा पानी कहना हो, क्या अगर ऐसे होगा तो क्या RJD बिहार में अपना वजूद बचा पाएगी चुनाव से पहले? आप Live Cities के साथ बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।
कि रघुवंश बाबू क्या करेंगे नहीं करेंगे, एक बड़ा चेहरा है, अब उनको निर्णय लेना है। कम जीतन राम मांझी जी का एहसास हो गया कि lalu yadav जी दलित विरोधी है। राम लखन सिंह यादव जी, जिसको शेरे बिहार का, तो उनका पोता जयवर्धन यादव शामिल हो गया।